Anti asthmatic drugs and the drugs which are used in the treatment of COPD, chronic obstructive pulmonary disease. मतलब आज के इस लेक्चर में हम दो टॉपिक कवर करेंगे। सबसे पहला टॉपिक है एंटी एस्थमेटिक एजेंट्स, या फिर आप बोल लीजिए anti asthmatic drugs, drugs बोल लीजिए या फिर एजेंट्स बोल लीजिए। पहला टॉपिक ये हो गया आपका। दूसरा टॉपिक रहेगा आपका कि ऐसी कौन सी ड्रग्स है या फिर ऐसे कौन से एजेंट्स हैं जो कि COPD मतलब कि क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ को सही करने के काम आते हैं। ये दो टॉपिक आज के इस लेक्चर में हम कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं COPD की, तो COPD में क्या होता है, आपको एम्फाइसीमा होने की कंडीशन होती है। ये क्या होता है, एक रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है, ठीक है, जहां पर एल्वियोलाई में फ्लूइड डिपोजिशन होता है, गैसेस एक्सचेंज होना पॉसिबल नहीं रह पाता, मतलब कि गैसियस एक्सचेंज बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है। तो COPD में क्या देखने को मिलेगा, एम्फाइसीमा की कंडीशन देखने को मिलेगी, साथ ही साथ ये रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर। अगर मैं बात करूं अस्थमा की, तो अस्थमा में भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम आती है। जैसे कि मान लीजिए आपका ब्रोंकियोल है, ये नॉर्मल वाला है और ये अस्थमा वाला है। तो अस्थमा वाले में क्या होता है कि पहले तो ये बिल्कुल नैरो हो जाता है, दूसरा यहाँ पर एक्सेसिव म्यूकस का डिपोजिशन हो जाता है इस तरह से, तो एयर के पैसेज के लिए बिल्कुल भी रास्ता नहीं बचता। वहीं अगर आप नॉर्मल देखेंगे तो नॉर्मली यहाँ पर बिल्कुल एयर का पैसेज है, आराम से एयर जो है इन होगी और आउट होगी बॉडी से। तो अस्थमा में प्रॉब्लम आती है। अस्थमा की कंडीशन में क्या होता है कि जो आपकी मसल होती है वो कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती है, नैरो हो जाती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मसल्स होती है वो कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती है, नैरो हो जाती है, यहाँ पर म्यूकस का डिपोजिशन हो जाता है, यहाँ पर इन्फ्लामेशन हो जाता है। ये सारी प्रॉब्लम आती है। मसल कॉन्स्ट्रिक्ट हो गई, नैरो हो गई, यहाँ पर म्यूकस का डिपोजिशन हो गया, इन्फ्लामेशन हो गया, जिसकी वजह से ये पूरा रास्ता इसी तरह से ब्लॉक हो जाता है। और ब्लॉक होने के बाद अब यहाँ पर जो एयर है वो इन भी नहीं हो सकती और आउट भी नहीं हो सकती, गैसियस एक्सचेंज बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है। अब बात करेंगे COPD की, तो COPD में एल्वियोलाई में प्रॉब्लम आती है। जैसे मान लीजिए आपकी एल्वियोलाई है, alveoli is the primary site for gaseous exchange. जो भी ऑक्सीजन आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर आएगा और यहाँ से CO2 जाएगा। Alveoli are the primary site for gaseous exchange. अब होगा क्या COPD की कंडीशन में, ये जो आपकी एल्वियोलाई होती है इसमें फ्लूइड का डिपोजिशन होना स्टार्ट हो जाता है। इस तरह से फ्लूइड डिपोजिशन होना स्टार्ट हो जाता है, यहाँ पर इन्फ्लामेशन हो जाता है, जिसकी वजह से अब यहाँ पर गैशियस एक्सचेंज सही से नहीं हो पाता। तो ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है COPD में, और ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन वाली ज़्यादातर अस्थमा में। इसमें भी होगा ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन, पर यहाँ पर मेनली ये क्रॉनिक डिसऑर्डर होता है। रेस्पिरेटरी पाथवे में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है COPD में, एम्फाइसीमा होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। बात करें अस्थमा की, तो अस्थमा में ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाता है क्योंकि यहाँ पर ल्यूमन नैरो हो जाती है, मसल कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती है, म्यूकस का डिपोजिशन हो जाता है, इन्फ्लामेशन हो जाता है।
तो कहीं ना कहीं हमें क्या करना है, एक तो इस कॉन्स्ट्रिक्शन को सही करना है, जो मसल कॉन्स्ट्रिक्ट हो गई उसको खोलना है यहाँ पर, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैंने थोड़ी सी खोली, फिर उसके बाद म्यूकस हटाना है, यहाँ से इन्फ्लामेशन हटाना है। जब मैं म्यूकस भी हटा दूंगा, इन्फ्लामेशन भी हटा दूंगा, तो ये भी पहले की तरह हो जाएगी। मतलब हम इस तरह की ड्रग्स पढ़ेंगे जो कि इन्फ्लामेशन को कम कर दे, जो कि म्यूकस को कम कर दे और जो कि ब्रोंकियोल को डायलेट कर दे। अभी ये क्या थे, कॉन्स्ट्रिक्ट थे, अब ये क्या हो गए, डायलेट हो गए। तो इस तरह की ड्रग्स पढ़ने वाले हैं जो कि म्यूकस को तोड़े, इन्फ्लामेशन को कम करे, ब्रोंकियोल को डायलेट करे, इन्फ्लामेशन को होने ही ना दे, ठीक है। तो लेक्चर को ध्यान से सुनना। सबसे पहले पढ़ेंगे anti Asthmatic drugs, फिर पढ़ेंगे drug used in the treatment of COPD, और लगभग 90% ये दोनों टॉपिक सिमिलर है और एंटी एस्थमेटिक से 10 मार्क्स का क्वेश्चन आता है और COPD से 5 मार्क्स का। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
अगर आपको और लेक्चर की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट, जहां पर आपको यूनिट वाइज सारे लेक्चर मैंने मेंशन किए हुए हैं। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी एप्लीकेशन depth of biology की एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और आपको वहां पर सारे नोट्स अवेलेबल मैंने कराए हुए हैं। वहां पर लाइव लेक्चर्स भी होते हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी होती है, तो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा depth of biology एप्लीकेशन। चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
Anti Asthmatic ड्रग और we can say anti asthmatic agent and drug used in the treatment of COPD, ये दोनों ही टॉपिक आपको pharmacology में दे रखे हैं। अगर मैं बात करता हूँ pharmacology की, तो B pharmacy six semester pharmacology में यूनिट नंबर वन में ये दोनों टॉपिक आपको मेंशन है। सबसे पहला टॉपिक है Anti Asthmatic drugs और एजेंट्स, और दूसरा टॉपिक है drug used in the treatment of COPD। साथ ही साथ कई सिलेबस में ये टॉपिक मेंशन है, MBBS, bsc nursing, BSc। तो इस लेक्चर को ध्यान से सुनना। और जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन बता दिया कि अस्थमा क्या होता है, COPD क्या होता है, और भी अगर आपको डिटेल में जानना है तो आपने पैथोफिजियोलॉजी में ये दोनों ही टॉपिक पढ़े हैं, अस्थमा को भी पढ़ा है और COPD को भी पढ़ा है। इन दोनों की लिंक, इन दोनों लेक्चर की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप जाकर देख सकते हैं। क्योंकि लेक्चर अगर समझ में आ गया कि जैसे कि अस्थमा पूरा आ गया, COPD पूरा आ गया, तो फिर ड्रग्स तो बाएं हाथ का खेल है, क्योंकि हमें पता है बीमारी, हमें पता है प्रॉब्लम कि प्रॉब्लम क्या आ रही है, तो हम देंगे दवाई और उस प्रॉब्लम को सही कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखने वाले हैं Anti Asthmatic drugs का क्लासिफिकेशन। उससे पहले जैसा कि मैंने आपको बोला, यहाँ पर एक अस्थमा की लंग्स दिखा रखी है, एक नॉर्मल लंग्स दिखा रखी है। तो देखो, अगर नॉर्मल लंग्स है, मतलब पेशेंट को अस्थमा नहीं है, नॉर्मल पीपल है, तो वहाँ पर मसल रिलैक्स ही रहेगी, लाइनिंग बिल्कुल नॉर्मल रहेगी, म्यूकस का अमाउंट भी नॉर्मल रहेगा, यहाँ पर किसी भी तरह का कोई भी इन्फ्लामेशन नहीं होगा, यहाँ पे किसी भी तरह का कॉन्स्ट्रिक्शन नहीं होगा।
वहीं अगर आप देखेंगे एक अस्थमा पेशेंट की लंग्स को, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं मसल टाइट हो चुकी है, यहाँ पर सूजन आ चुकी है, म्यूकस बहुत ज़्यादा हो चुका है और ये सूजन आई है इन्फ्लामेशन की वजह से। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आप देखिए सिर्फ इतना सा ही पाथवे रह गया है और यहाँ पर आप देखिए इतना बड़ा पाथवे है, आप देख सकते हैं इतना बड़ा पाथवे है और यहाँ पर रह गया है सिर्फ इतना सा पाथवे। तो यहाँ पर क्या हो चुका है, सूजन आ चुकी है, म्यूकस डिपोजिशन हो चुका है, इन्फ्लामेशन हो चुका है, मसल टाइट हो चुकी है। तो यहाँ से हवा पास होने में बहुत प्रॉब्लम आएगी, ऑक्सीजन और सी ओ टू के एक्सचेंज को बहुत प्रॉब्लम आएगी अस्थमा के पेशेंट में। जबकि अगर मैं बात करूं एक नॉर्मल लंग्स की, एक नॉर्मल इंसान की, तो वहां पर मसल जो है रिलैक्स होती है, लाइनिंग वगैरह सब नॉर्मल होती है, म्यूकस कम होता है, इन्फ्लामेशन बिल्कुल भी नहीं होता। तो यहाँ पर एक कंपैरिजन दिखा रखा है, अगर अस्थमा है तो कफिंग, चेस्ट टाइटनेस, वीजिंग और शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ जैसी प्रॉब्लम और सिम्टम्स आपको देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर मैंने बता भी रखा है कि अगर अस्थमा हो चुका है पेशेंट को तो वहाँ पर म्यूकस का डिपोजिशन हो जाएगा, इन्फ्लामेशन हो जाएगा, मसल टाइट हो जाएगी और ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कॉन्स्ट्रिक्ट हो चुका है, जगह बिल्कुल कम हो चुकी है सूजन की वजह से। तो हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर इस म्यूकस को हटाना है। जैसे ही हम म्यूकस को हटाएंगे तो हमारा सही हो जाएगा, इन्फ्लामेशन को हटाएंगे तो भी सही होगा, मसल को रिलैक्स करेंगे तो भी सही होगा, और ये जो ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्ट हुआ है इसको अगर डायलेट करेंगे तो भी हमारा अस्थमा जो है सही हो जाएगा। मतलब ये जो ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन हुआ इसको हटाना है, इससे पहले जो मसल टाइटनेस हुई इसको हटाना है, इन्फ्लामेशन को हटाना है और हमें म्यूकस को हटाना है। तो हम ऐसी ही ड्रग्स पढ़ने वाले हैं जो इन सबको हटा दे और हमारे पैसेज को ओपन कर दे, हमारे पाथवे को ओपन कर दे और एयर जो है इन और आउट अच्छे से हो सके। तो यहाँ पर आपको दे रखा है Anti Asthmatic drugs का क्लासिफिकेशन, जिसमें सबसे पहले आता है ब्रोंको डायलेटर। नाम से पता लग रहा ब्रोंको डायलेटर मतलब कि जो आपकी ब्रोंक्यूल इस तरह से छोटी हो चुकी है उसे वापस पहले की तरह नॉर्मल करना, डायलेट करना। आप आसानी से देख सकते हैं यहाँ से हवा के पैसेज में प्रॉब्लम आएगी, पर यहाँ से जो ऑक्सीजन और सी ओ टू है वो इजीली जो है एक्सचेंज हो जाएगी। तो हम क्या करेंगे, हमारे जो ब्रोंक्यूल हैं जो कि कॉन्स्ट्रिक्ट हो चुके हैं उन्हें डायलेट करना है तो हमें देना पड़ेगा ब्रोंको डायलेटर। नाम से पता लग रहा है ये क्या कर देगा, डायलेट कर देगा। तो तीन तरह के ब्रोंको डायलेटर होते हैं। सबसे पहला है बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक, दूसरा है आपका मिथाइल ज़ैंथिन और तीसरा है आपका एंटी कोलिनर्जिक। ये तीनों का अपना अपना मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है और उस मैकेनिज्म ऑफ एक्शन को ये फॉलो करके अपना काम करेंगे, मतलब कि ब्रोंको डायलेशन करेंगे। जो ब्रोंक्यूल कॉन्स्ट्रिक्ट हो चुका है, नैरो हो चुका है, उसे डायलेट करने का काम करेंगे। एग्जाम्पल है आपका साल्ब्यूटामोल, टर्ब्यूटालिन, ये होते हैं बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक। दूसरा अगर मैं बात करूं मिथाइल ज़ैंथिन के एग्जाम्पल की तो थियोफाइलिन, अमीनोफाइलिन, कैफीन। और अगर मैं बात करूं एंटी कोलिनर्जिक्स की तो इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड, टायोट्रोपियम ब्रोमाइड, ये कुछ ड्रग्स हैं जो कि आपके ब्रोंक्यूल को डायलेट करेंगे, पहले की तरह नॉर्मल करेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे दिख रहा है बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक। अब नाम से पता लग रहा सिम्पैथोमिमेटिक। तो ले चलता हूं मैं आपको b pharmacy फोर्थ सेमेस्टर में, जहां पर आपने पढ़ी थी pharmacology. सिम्पैथोमिमेटिक का मतलब होता है उसकी तरह एक्ट करना। मिमेटिक का मतलब क्या होता है? मिमिक्री करना। सिंपैथेटिक की तरह मिमिक्री करना, जैसे कि आपका सालब्यूटामोल हो गया, टर्ब्यूटालिन हो गया, ये क्या करेंगे? बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक की तरह काम करेंगे, बीटा टू रिसेप्टर को एक्टिवेट करेंगे और बीटा टू रिसेप्टर एक्टिवेट होने से क्या क्या चेंजेस आएंगे वो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन में पढ़ेंगे, पर फाइनली तो यही है कि ब्रोंको डायलेशन होने वाला है। दूसरा है आपका मिथाइल ज़ैंथिन। तो मिथाइल ज़ैंथिन क्या करता है? एक एंजाइम है उसको इनहिबिट करेगा। अब वो कौन सा एंजाइम है, कैसे इनहिबिट करेगा और कैसे ब्रोंको डायलेशन होगा, आगे देखेंगे। नेक्स्ट एंटीकोलिनर्जिक, नाम से पता लग रहा कि जो कोलिनर्जिक रिसेप्टर है, जैसे M one, M two, M three, M three जो कोलिनर्जिक रिसेप्टर है उस रिसेप्टर को ब्लॉक करना है, तभी यहाँ पर वर्ड आया है एंटी। तो कहीं ना कहीं अगर ये रिसेप्टर एक्टिवेट होगा, ये जो कोलिनर्जिक रिसेप्टर है जैसे कि एम थ्री, अगर ये एक्टिवेट होगा तो कहीं ना कहीं ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन हो रहा होगा, तो हमें इस तरह की ड्रग्स देनी है जैसे कि इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड, टायोट्रोपियम ब्रोमाइड, जो कि इस रिसेप्टर को ब्लॉक कर दे। जब ये रिसेप्टर एक्टिवेट नहीं होगा तो आगे जाके ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन होगा ही नहीं। तो इन तीनों को डिटेल पढ़ेंगे। उसके बाद ये तीनों तो क्या हो गए, ये तीनों तो हो गए ब्रोंकोडायलेटर, मतलब कि ये ब्रोंक्यूल को डायलेट करेंगे। पर मैंने आपको बोला था म्यूकस डिपोजिशन हो जाता है, मैंने आपको बोला था इन्फ्लामेशन हो जाता है। तो इन्फ्लामेशन किसकी वजह से होता है? इन्फ्लामेटरी सेल्स की वजह से, जैसे कि ल्यूकोट्रिन, साइटोकाइन, ये जो इन्फ्लामेटरी सेल्स होते हैं, यहाँ से ये जो इन्फ्लामेटरी ग्रेन्यूल रिलीज हो रहे हैं, हिस्टामिन, ल्यूकोट्रिन, साइटोकाइन, तो इनकी वजह से क्या हो रहा है? इन्फ्लामेशन हो रहा है और वहाँ पर सूजन आ रही है, जिसकी वजह से हवा का पासेज जो है और छोटा होता जा रहा है। तो हमें क्या करना है? इन्फ्लामेशन को कम करना है, मतलब कहीं ना कहीं ल्यूकोट्रिन को रोकना है। और अगर ल्यूकोट्रिन को रोकना है रिलीज होने से, चलो रिलीज होने से नहीं रोक पाए तो ल्यूकोट्रिन को रिसेप्टर से जुड़ने से रोक दो, क्योंकि ल्यूकोट्रिन रिसेप्टर से जुड़ेगा तभी तो अपना एक्शन शो करेगा। तो कहीं ना कहीं ल्यूकोट्रिन के रिसेप्टर को ब्लॉक कर दूं तो ल्यूकोट्रिन ल्यूकोट्रिन के रिसेप्टर से नहीं जुड़ेगा और आगे जाके इन्फ्लामेशन होगा ही नहीं। तो ल्यूकोट्रिन का देना है एंटागोनिस्ट। एंटागोनिस्ट वो होते हैं जो कि रिसेप्टर पे जाके बाइंड होते हैं, रिसेप्टर को ब्लॉक कर देते हैं, और एगोनिस्ट वो होते हैं जो कि रिसेप्टर पे जाके बाइंड होते हैं और रिसेप्टर को एक्टिवेट कर देते हैं। तो जब भी मैं बोलूँगा एगोनिस्ट तो मतलब समझ जाना रिसेप्टर एक्टिवेट होने वाला है, और जहाँ पे भी मैं बोलूँगा एंटा एगोनिस्ट तो समझ जाना रिसेप्टर ब्लॉक होने वाला है। उसके बाद नेक्स्ट जो आपको क्लासिफिकेशन दे रखा है एंटी अस्थमेटिक का, वो है मास्ट सेल स्टेबलाइजर। अब देखो मास्ट सेल स्टेबलाइजर का क्या सीन होता है। आपने पढ़ा है B pharmacy fifth semester medicinal chemistry unit one, जहां पर आपने पढ़ा है एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स, मतलब कि वहां पर आपने हिस्टामिन को रिलीज होने से रोका था, ठीक है। तो हिस्टामिन कब रिलीज होता है? जैसे मान लीजिए ये बैक्टीरिया है या कोई भी फॉरेन पार्टिकल है जो कि हमारी बॉडी में आ गया, हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन में आ गया। I repeat, ये कोई भी bacteria, virus, foreign particle, allergen है जो कि हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन में आ गया। अब ये आने के बाद क्या होगा, आईजीई एंटीबॉडी से जुड़ेगा। किस एंटीबॉडी से जुड़ेगा? आईजीई एंटीबॉडी से जुड़ेगा। पर इसको यहाँ पे जुड़ने के लिए इस आईजीई एंटीबॉडी को मास्ट सेल पे जुड़ना ज़रूरी है। किस पे जुड़ना ज़रूरी है? मास्ट सेल पे जुड़ना ज़रूरी है। जब ये IgE antibody, this is IgE antibody, जब ये आईजीई एंटीबॉडी मास्ट सेल से जुड़ जाती है तब जाके बैक्टीरिया यहाँ पे आके जुड़ेगा, तब जाके बैक्टीरिया यहाँ पे आके जुड़ेगा। तो बैक्टीरिया यहाँ पे कब जुड़ेगा? ये बैक्टीरिया है, ये इस आईजीई एंटीबॉडी से कब जुड़ेगा? जब ये आईजीई एंटीबॉडी मास्ट सेल से जुड़े रहेगी। तो कुछ कहानी इस तरह से बनेगी। सबसे पहले ये मास्ट सेल हो गई आपकी, एमसी मतलब मास्ट सेल है, गलत मत समझना। यहाँ पर ये आपकी आईजीई एंटीबॉडी हो गई, यहाँ पर ये आपका बैक्टीरिया हो गया, ये बैक्टीरिया इससे जुड़ा आईजीई एंटीबॉडी से। और अब क्या होने वाला है, ये मास्ट सेल ग्रेन्यूल रिलीज करेगी, उस ग्रेन्यूल को बोलते हैं हिस्टामिन। क्या बोलते हैं? हिस्टामिन। और जैसे ही हिस्टामिन रिलीज होता है इन्फ्लामेशन का कारण बनता है, ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन का कारण बनता है। तो क्या ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन कराना है क्या? नहीं कराना। इन्फ्लामेशन कराना है क्या? नहीं कराना, क्योंकि अस्थमा तो पहले से ही इन्फ्लामेशन में हो रहा है, अस्थमा में तो पहले से इन्फ्लामेशन हो रहा है लंग्स में, तो इन्फ्लामेशन को कम करना है ना, तो हम मास्ट सेल को क्या करेंगे, स्टेबलाइज करेंगे कि भैया मास्ट सेल आप थोड़ी सी स्टेबल हो जाओ, ये ज़रा सी बात पे आप बार बार ग्रेन्यूल निकालना बंद कर दो, क्योंकि अगर आप ग्रेन्यूल निकालोगे, आप हिस्टामिन निकालोगे, तो ये हिस्टामिन आगे जाके ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन करेगा। पहले ही सांस नहीं आ पा रही, आपको क्या ऊपर पहुंचाना है क्या? नहीं पहुंचाना ना। तो हम क्या करेंगे, मास्ट सेल को स्टेबलाइज करेंगे कि वो ग्रेन्यूल ना निकाले, वो हिस्टामिन को रिलीज ना करे। तो ध्यान रखना, मास्ट सेल स्टेबलाइजर का काम किससे होता है, हिस्टामिन को रिलीज नहीं होने देते, हिस्टामिन को अंदर ही रखे रखते हैं, क्योंकि अगर हिस्टामिन रिलीज हुआ तो आगे जाके ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन का कारण बनेगा, इन्फ्लामेशन का कारण बनेगा। उसके बाद होते हैं आपके कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स जो हैं आप सिस्टमेटिक भी दे सकते हैं, मतलब सिस्टमिक सर्कुलेशन के थ्रू भी दे सकते हैं, और आप इनहेलेशन के थ्रू भी दे सकते हैं। दो तरीके होते हैं कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स को देने के। कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स को आप सिस्टमेटिक भी दे सकते हैं, मतलब सिस्टमिक सर्कुलेशन में डायरेक्ट दे सकते हैं, जैसे आईवी से दे दिया इंट्रावेनस, या फिर आईएम से दे दिया इंट्रामस्कुलर, और वाया इनहेलेशन भी आप इसको बॉडी में इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो फिर आता है आपका एंटी आईजीई एंटीबॉडी। आईजीई को रोक दो, क्योंकि ये एंटीबॉडी आगे जाके एलर्जी के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, इन्फ्लामेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, हिस्टामिन के रिलीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। तो जब ये एंटीबॉडी नहीं रहेगी तो हिस्टामिन का रिलीज भी नहीं होगा। तो इस तरह से हम डिफरेंट मैकेनिज्म ऑफ एक्शन देखने वाले हैं कि किस तरह से हम अस्थमा को सही करेंगे। मतलब कि आपको सही क्या करना है, म्यूकस को कम करना, इन्फ्लामेशन को कम करना, मसल टाइटनेस को कम करना और ब्रोंकियोल को डायलेट करना, ये सारा काम आपको करना है क्योंकि यही प्रॉब्लम दे रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं ब्रोंक्यूल को डायलेट कैसे करें। यहाँ पर तीन है, सबसे पहले देखेंगे बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक, फिर देखेंगे मिथाइलजेंथिन, फिर देखेंगे एंटीकोलिनर्जिक। वैसे तो मैंने आपको एक आइडिया दे दिया है, पर बीटा टू वाला इंपॉर्टेंट है और अच्छा है। तो बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक जैसे कि सालब्यूटामोल, टर्ब्यूटालिन, आपको डायरेक्ट भी आ सकता है कि सालब्यूटामोल का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन बताओ, तो सालब्यूटामोल मतलब कि बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक या टर्ब्यूटालिन मतलब कि बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक किस तरह से अपना मैकेनिज्म ऑफ एक्शन शो करता है वो हम देखने वाले हैं। देखो सीधी सी बात है, अगर आपने किसी भी फॉर्म में ड्रग देनी है, या तो आप ओरली दोगे तो ओरली क्या होगा, टैबलेट का डिसइंटीग्रेशन, फिर डिसोल्यूशन, फिर एब्जॉर्प्शन, फिर एक्शन आएगा। सिस्टमिक मतलब कि आप आईवी के थ्रू, आईएम के थ्रू दे सकते हैं, इंट्रावेनस, इंट्रामस्कुलर, इनहेलेशन दे सकते हैं आप, metered dose inhaler, nasal spray, nebuliser, ठीक है। ये सारे नाम आपको कहाँ पढ़ने हैं, B pharmacy seven semester novel drug delivery system नाम से एक सब्जेक्ट आएगा, वहाँ पर ये सारा पढ़ना है। नेबुलाइजर तो आता भी है फाइव मार्क्स में वहाँ पे। तो चलिए सबसे पहले बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। तो देखो ये जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से सुनना। यहाँ पर क्या होता है, ये जो आपका बीटा टू एगोनिस्ट है, मतलब कि सालब्यूटामोल, टर्ब्यूटालिन, एगोनिस्ट वो होता है ना जो रिसेप्टर पे जाए, रिसेप्टर पे बाइंड हो और रिसेप्टर को एक्टिवेट कर दे, रिसेप्टर में कंफर्मेशनल चेंज ला दे ताकि आगे फर्दर एक्टिविटी हो। तो एगोनिस्ट क्या करते हैं, रिसेप्टर को एक्टिवेट करते हैं। तो बीटा टू का एगोनिस्ट है तो किससे जुड़ेगा, बीटा टू के रिसेप्टर से जुड़ेगा। और बीटा टू का जो रिसेप्टर है वो कौन सा रिसेप्टर है, जीपीसीआर है, जी प्रोटीन रिसेप्टर है। ये क्लियर हो गया। तो बीटा टू का एगोनिस्ट है, beta two agonist bind with the beta two receptor, this receptor is G protein receptor. उसके बाद क्या होगा, जैसे ही एगोनिस्ट इस रिसेप्टर से जुड़ेगा, रिसेप्टर में कंफर्मेशनल चेंज आएंगे, रिसेप्टर में एक्टिवेशन होगा, जिसकी वजह से एडेनिलिल साइक्लेस का एक्टिवेशन होगा। आई रिपीट, रिसेप्टर के एक्टिवेशन होने की वजह से एडेनिलिल साइक्लेस का एक्टिवेशन होगा और इसके एक्टिवेशन होने की वजह से कैम्प का प्रोडक्शन होगा, साइक्लिक एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट का प्रोडक्शन होगा। और जैसे ही साइक्लिक एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट बनेगा, आपकी जो स्मूथ मसल थी वो रिलैक्स होना स्टार्ट हो जाएगी। हमें यही तो चाहिए था, हमें हमारी स्मूथ मसल को रिलैक्स ही तो करवाना था, रिलैक्सेशन ही तो करवाना है, डायलेशन ही तो करवाना है। तो सबसे पहले कैम्प के रिलीज होने से आपकी स्मूथ मसल रिलैक्स होना स्टार्ट हो जाती है। साथ ही साथ कैम्प के रिलीज होने से क्या होता है वो भी देखो। यहाँ पर जो कैल्शियम है ना, आपके सेल के अंदर, आपके इंट्रासेलुलर फ्लूइड में कैल्शियम की कमी होना स्टार्ट हो जाती है। आपको पता है कि अगर कैल्शियम रहेगा तो कैल्शियम जो है कॉन्ट्रेक्शन करवाता है, और कॉन्ट्रेक्शन होगा मतलब ब्रोंकियो कॉन्स्ट्रिक्शन होगा। तो अगर आप कैल्शियम को कम करते रहेंगे तो कॉन्स्ट्रिक्शन भी कम होता रहेगा। तो पहले तो कैंप बना जिससे मसल रिलैक्स हुई, दूसरा यहाँ पर इंट्रासेलुलर फ्लूइड में कैल्शियम कम होने लगता है, और कैल्शियम के कम होने का सीधा सा मतलब है कि यहाँ पर कॉन्ट्रेक्शन भी अब कम होगा, मतलब कि रिलैक्सेशन होगा।
तो आइए देखते हैं कि ये कैल्शियम कम क्यों होता है। कैल्शियम कम इसलिए होता है क्योंकि कैम्प के एक्टिवेशन होने की वजह से फर्दर अब क्या होगा, पोटेशियम चैनल खुलेगा। अब आप बोलोगे सर पोटेशियम चैनल खुलने के पीछे कैल्शियम कम होने का क्या कारण है? तो मैं आपको बता दूं कि ये जो पोटेशियम चैनल है, इसका पॉजिटिव चार्ज पहले तो मैं आपको ऊपर लगा देता हूं। ये जो पोटेशियम चैनल है ये कैल्शियम की वजह से चलता है। तो जितना ज़्यादा पोटेशियम का चैनल चलेगा उतना ज़्यादा कैल्शियम खर्च होगा। जैसे कि अगर कोई बाइक है वो पेट्रोल से चलती है तो पेट्रोल खर्च होगा तभी बाइक चलेगी। वैसे यहाँ पर पोटेशियम चैनल अगर ओपन हो रहा है तो पोटेशियम चैनल किस पे डिपेंड है, कैल्शियम पे। तो कैल्शियम यूज होता रहेगा, मतलब कैल्शियम जो है इंट्रासेलुलर फ्लूइड में कम होता रहेगा और पोटेशियम चैनल चलता रहेगा। और पोटेशियम चैनल चलने की वजह से जो अंदर के पॉजिटिव चार्ज है वो बाहर जाते जाएंगे, और अगर अंदर के पॉजिटिव चार्ज बाहर जा रहे हैं तो अंदर जो है नेगेटिव नेगेटिव नेगेटिव, और ऐसा कंटिन्यू चलता रहा तो आ जाएगी हाइपर पोलराइजेशन की कंडीशन, जहां पर इंट्रासेलुलर फ्लूइड में सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव चार्ज रह जाएगा, पॉजिटिव चार्ज बहुत कम हो जाएगा। और हाइपर पोलराइजेशन की वजह से भी रिलैक्सेशन होता है, मतलब कैल्शियम के कम होने की वजह से भी क्या हो रहा है, रिलैक्सेशन, हाइपर पोलराइजेशन की वजह से भी क्या हो रहा है, रिलैक्सेशन, कैम के बनने की वजह से भी क्या हो रहा है, रिलैक्सेशन। तो इतने तरह से रिलैक्सेशन हो रहा है। अल्टीमेटली क्या होगा, ब्रोंकियोल जो है आपका डायलेट हो जाएगा। तो इस तरह से ये पूरा मैकेनिज्म ऑफ एक्शन काम करता है। साथ ही साथ मैंने आपको जब बोला कि ये एगोनिस्ट जब इस रिसेप्टर से जुड़ेगा, रिसेप्टर एक्टिवेट होगा, तो जैसे ही रिसेप्टर एक्टिवेट होता है इन्फ्लामेटरी सेल के फंक्शन कम हो जाते हैं। आपको पता है कि इन्फ्लामेटरी सेल है तो क्या करेंगे, इन्फ्लामेशन करेंगे। तो इन्फ्लामेटरी सेल के फंक्शन जो है कम हो जाएंगे, जैसे कि मास्ट सेल के, न्यूट्रोफिल के, लिम्फोसाइट के। और अगर ये सही से काम नहीं करेंगे तो इन्फ्लामेशन भी ये सही से नहीं करेंगे, तो इन्फ्लामेशन भी कम हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस रिसेप्टर के एक्टिवेट होने की वजह से इन्फ्लामेटरी सेल्स के फंक्शन में भी कमी आ चुकी है, उनका काम भी कम हो चुका है, मतलब इन्फ्लामेशन भी कम हो चुका है, स्मूथ मसल रिलैक्स हो चुकी है, रिलैक्सेशन हो रहा है हाइपरपोलराइजेशन की वजह से, कैल्शियम की कमी होने की वजह से इन्फ्लामेशन भी कम हो रहा है। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से आपके जो बीटा टू एगोनिस्ट है, जैसे कि आपका सालब्यूटामोल हो गया, आपका टर्ब्यूटालिन हो गया, ये किस तरह से अपना मैकेनिज्म ऑफ एक्शन शो कर रहे हैं। उसके बाद बात करता हूँ मिथाइल जेंथिन की। मिथाइल जेंथिन जो होता है एक एंजाइम को इनहिबिट करता है। देखो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, अगर मैं बात करता हूँ मिथाइल जेंथिन की, तो ये मिथाइल जेंथिन क्या करता है, फोस्फोडाइएस्टरेज एंजाइम को इनहिबिट करता है, पीडीई एंजाइम को इनहिबिट करता है। अब ऐसा क्यों है कि मिथाइल जेंथिन जो है पीडीई एंजाइम को इनहिबिट करेगा, तो ध्यान से देखो, ये जो फॉस्फोडाइएस्टरेज एंजाइम है इसको इनहिबिट कौन कर रहा है, मिथाइल जेंथिन कर रहा है। क्यों?
क्योंकि ये जो फॉस्फोडाइस्ट्रेज एंजाइम होता है ये आगे जाके कैंप को डिग्रेड कर रहा है, और आपको पता है कि कैंप अगर रहेगा तो रिलैक्सेशन होगी, ठीक है, पर ये जो फॉस्फोडाइस्ट्रेज एंजाइम है ये क्या कर रहा, कैंप को डिग्रेड कर रहा। तो क्या ऐसा हम होने देंगे? नहीं होने देंगे, क्योंकि कैंप रिलीज होगा तभी आपका जो ब्रोंक्यूल है वो रिलैक्स होगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस एंजाइम को रोकना पड़ेगा, क्योंकि आपने अभी देखा कि कैंप के रिलीज होने से क्या होता है, रिलैक्सेशन होता है। अभी हमने देखा ना यहाँ पर इस डायग्राम में कि कैंप रिलीज होगा तो स्मूथ मसल में रिलैक्सेशन होगा, और स्मूथ मसल में रिलैक्सेशन होने का मतलब है कि पाथवे ओपन हो रहा है। तो हमें कैंप को रहने देना है, कैंप को बढ़ते देना है। तो कैंप को बढ़ने से जो रोक रहा है ना वो है फॉस्फोडाइस्ट्रेज एंजाइम, तो इस एंजाइम को रोक दो। अब इस एंजाइम को रोकने के लिए जो ड्रग हम ले रहे हैं वो होता है मिथाइल जेंथिन। तो मिथाइल जेंथिन क्या करता है, मिथाइल जेंथिन इस एंजाइम को रोक देगा। ये एंजाइम रुक गया तो कैंप का डिग्रेडेशन नहीं होगा, और कैंप का डिग्रेडेशन नहीं होगा तो कैंप बढ़ता रहेगा, और अगर कैंप बढ़ता रहेगा तो स्मूथ मसल में रिलैक्सेशन होता रहेगा और अस्थमा सही होता रहेगा। दूसरा, कई तरह के एंजाइम होते हैं जैसे फॉस्फोडाइस्ट्रेज थ्री, फॉस्फोडाइस्ट्रेज फोर। अगर मैं बात करूँ फॉस्फोडाइस्ट्रेज फोर की, तो ये जो एंजाइम होता है ये रेस्पॉन्सिबल होता है आगे जाके इन्फ्लामेशन के लिए। कैसे? ये जो फॉस्फोडाइस्ट्रेज फोर होता है ये रिलीज करता है साइटोकाइंस को। किसको रिलीज करेगा? साइटोकाइंस को, कीमोकाइंस को। यहाँ पे लिखा है कि ये जो फॉस्फोडाइस्ट्रेज फोर है ना, ये साइटोकाइन और कीमोकाइन के रिलीज के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। इसकी वजह से हमें इसका इनिबिशन करना पड़ता है, इसको रोकना पड़ता है, क्योंकि अगर हम इसे रोक देंगे, अगर हम इस फॉस्फोडाइस्ट्रेज फोर को रोक देंगे तो रिलीज नहीं होगा किसका, साइटोकाइन और कीमोकाइन रिलीज नहीं होगा, और अगर ये रिलीज नहीं होगा तो आगे इन्फ्लामेशन भी नहीं होगा, और हमें इन्फ्लामेशन को ही रोकना है। तो फॉस्फोडाइस्ट्रेज फोर को इनिबिट करते हैं हम, ताकि जो है साइटोकाइन कीमोकाइन रिलीज ना हो, और अगर ये रिलीज नहीं होंगे तो आगे जाके इन्फ्लामेशन नहीं होगा। ठीक है, तो एक तो ये वाला मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, एक ये वाला मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। अब उसके बाद एक और बात ध्यान से सुनो। ठीक है सर, स्टार्टिंग के दो पॉइंट तो हमें क्लियर हो गए कि पहला तो ये कैंप को डिग्रेड कर रहा था, दूसरा ये इन्फ्लामेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल था, इसलिए इसको हमें हटाना पड़ा। अब तीसरा, मिथाइल जेंथिन अपना और किस तरह से काम करता है वो भी देख लो। जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक रिसेप्टर है जिसका नाम है एडिनोसिन रिसेप्टर। अगर इस रिसेप्टर पे एगोनिस्ट आके जुड़ा, एगोनिस्ट वो होता है जो कि रिसेप्टर को एक्टिवेट करे, तो अगर ये रिसेप्टर गलती से भी एक्टिवेट हो जाता है तो आगे जाके ये ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन करेगा, क्योंकि ये रिसेप्टर आपको मास्ट सेल पे देखने को मिलता है, साथ ही साथ स्मूथ मसल पे देखने को मिलता है। तो मास्ट सेल पे देखने को मिल रहा है तो हिस्टामिन रिलीज करा देगा, हिस्टामिन रिलीज हो जाएगा तो इन्फ्लामेशन हो जाएगा, और स्मूथ मसल में क्या करा देगा, कॉन्स्ट्रिक्शन करा देगा। तो एक तो इन्फ्लामेशन भी करा रहा है, कॉन्स्ट्रिक्शन भी करा रहा, तो क्या आप इस रिसेप्टर को एक्टिवेट होने दोगे? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि एक तो ये ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन करा रहा, दूसरा ये इन्फ्लामेशन करा रहा, तो इसको एक्टिवेट होने नहीं देंगे। और इसको एक्टिवेट से बचाने के लिए इस रिसेप्टर को ब्लॉक कर दो। और रिसेप्टर को ब्लॉक करना है तो इस तरह से मैंने रिसेप्टर को ब्लॉक कर दिया। और आप सभी जानते हैं कि रिसेप्टर को ब्लॉक करने के पीछे हाथ होता है एंटागोनिस्ट का। तो यहाँ पर एंटागोनिस्ट की तरह काम कौन करेगा? आपका मिथाइल जेंथिन। तो ध्यान रखना, मिथाइल जेंथिन आपके फॉस्फोडाइस्ट्रेस फोर को भी रोकेगा, नॉर्मल फॉस्फोडाइस्ट्रेस को भी रोकेगा, साथ ही साथ ये एंटागोनिस्ट का भी वर्क करेगा। किसके लिए? एडिनोसिन रिसेप्टर के लिए। ये जो मिथाइल जेंथिन है ये एंटागोनिस्ट का वर्क करता है और ये मिथाइल जेंथिन जो है एडिनोसिन रिसेप्टर को ब्लॉक कर देता है। ना रहेगा रिसेप्टर, ना होगा आगे फर्दर एक्शन, तो बात खत्म। तो इस तरह से आपका मिथाइल जेंथिन जो है काम करता है। तो हमने देखा पहले तो बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक में आपका सालब्यूटामोल टर्ब्यूटालिन किस तरह से काम करता है, उसके बाद मिथाइल जेंथिन। अब हम देखने वाले हैं एंटी कोलिनर्जिक। नाम से पता लग रहा ये जो कोलिनर्जिक रिसेप्टर है इसको ब्लॉक करना है। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि एम थ्री रिसेप्टर को ब्लॉक करना है, तो यहाँ पर मैंने बता भी रखा है कि ये जो एम थ्री रिसेप्टर है इस रिसेप्टर को आपको ब्लॉक करना है, क्योंकि क्या होता है कि अगर गलती से ये रिसेप्टर एक्टिवेट हो जाए, सपोज ये एम थ्री रिसेप्टर है और अगर यहाँ पर एगोनिस्ट आके जुड़ जाए और ये रिसेप्टर एक्टिवेट हो जाए और ये रिसेप्टर के एक्टिवेशन होने के बाद क्या होगा, ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन होगा। हम नहीं चाहते कि हमारी ब्रोंकियोल और कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाए, तो कहीं ना कहीं हमें इस रिसेप्टर को ब्लॉक करना होगा और रिसेप्टर को ब्लॉक करने के लिए हमें देना पड़ेगा एंटी कोलिनर्जिक, और एंटी कोलिनर्जिक का बेस्ट एग्जाम्पल है इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड। तो ये जो इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड होता है ये आपके एम थ्री रिसेप्टर पे आके जुड़ चुका है, एम थ्री रिसेप्टर को इसने ब्लॉक कर दिया है और अगर रिसेप्टर ब्लॉक होगा तो अब किसी भी तरह का कोई भी ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन नहीं होगा। रिसेप्टर ब्लॉक हो चुका है तो अब होगा ब्रोंको डायलेशन ही डायलेशन। तो ध्यान रखना, अगर रिसेप्टर एक्टिवेट होता तो कॉन्स्ट्रिक्शन होता, पर रिसेप्टर को एक्टिवेट होने ही नहीं दिया, रिसेप्टर को कर दिया block with the help of ipratropium bromide और we can say antagonist और we can say anticholinergic. Example हो गया ipratropium bromide, M three receptor block और ब्रोंको डायलेशन हो जाएगा। अब टेंशन फ्री, ठीक है। यहाँ पर लिखा भी हुआ है, देखो अगर एम थ्री रिसेप्टर एक्टिवेट हो जाता तो ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन होता है, इसलिए हमने इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड दे दिया, जिसकी वजह से एक एंटागोनिस्टिक इफेक्ट आया, एम थ्री रिसेप्टर ब्लॉक हो गया और यहाँ पर ब्रोंको डायलेशन हो गया। एक बात और यहाँ पे लिखी है कि ये जो इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड है इसका एक्शन जो है धीरे धीरे आता है as compare to beta two sympathomimetic. अभी हमने देखा बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक में कैंप रिलीज हो रहा है, कैल्शियम कम हो रहा है, पोटेशियम खुल रहा है, हाइपरपोलराइजेशन हो रहा है, तो वहाँ पर तो बहुत अच्छा एक्टिविटी आ रहा है। यहाँ पर तो सिर्फ हम रिसेप्टर को ही ब्लॉक कर रहे हैं। तो इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड का ऑनसेट ऑफ एक्शन और we can say intensity कम होती है as compare to beta two sympathomimetic drugs, जैसे कि सालब्यूटामोल और टर्ब्यूटालिन।
और अगर मैं बात करूं एंटीकोलिनर्जिक ड्रग की, तो एक और ड्रग होता है एट्रोपिन। एट्रोपिन जो है आपके रेस्पिरेटरी एपिथेलियम में बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है और एब्जॉर्ब होने के बाद वो आपके सिस्टमिक सर्कुलेशन में भी चला जाता है। और एट्रोपिन आपके tachycardia, dry mouth, nausea, constipation, urinary retention का भी कारण बनता है। अगर मैं बात करूं इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड की, तो ये जो इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड है, अगर ये बीटा टू एगोनिस्ट के साथ हम दे दें, अभी हमने बोला ना beta two sympathomimetic, beta two agonist अच्छे से काम कर रहे हैं, उसके साथ अगर इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड भी दे दो, मतलब कि आप इस कोलिनर्जिक रिसेप्टर को ब्लॉक भी कर दो, तो और अच्छा काम होगा और पावरफुल डायलेशन होगा। ये जो इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड है, इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड, ये आपको नेजल स्प्रे, ये आपको नेबुलाइजर, ये आपको मीटर डोज इनहेलर की फॉर्म में मिलते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका सबसे पहला कैटेगरी ब्रोंकोडायलेटर, जहां पर बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक और मिथाइल जेंथिन, तीसरा हो गया इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है आपका ल्यूकोट्रिन एंटागोनिस्ट। तो जैसा कि मैंने आपको बोला था कि अगर ल्यूकोट्रिन का रिसेप्टर एक्टिवेट हो जाता है तो काफ़ी सारी प्रॉब्लम आती है, तो हमें इस तरह की ड्रग्स देनी है जो कि ल्यूकोट्रिन का एंटागोनिस्ट हो, मतलब रिसेप्टर को ही ब्लॉक कर दे, ना रहेगा रिसेप्टर, ना जुड़ पाएगा ल्यूकोट्रिन और ना आएगा इन्फ्लामेशन। तो ऐसा कौन सा एंटागोनिस्ट है जो रिसेप्टर को ब्लॉक कर देगा? उसका एग्जाम्पल है, परफेक्ट एग्जाम्पल है मॉन्टील्यूकास्ट। ये काफ़ी सेफ ड्रग होती है, इसके बहुत ही कम साइड इफेक्ट होते हैं और साइड इफेक्ट होते हैं तो भी बस हेडेक वगैरह, रेशेस वगैरह होते हैं, बाकी ये बहुत अच्छा है। ये आपको दे रखा है सिस्टिनिल ल्यूकोट्रिन वन, ये भी आपको दे रखा है सिस्टिनिन ल्यूकोट्रिन वन, ये दोनों रिसेप्टर है। अब जनरली क्या हो रहा था, अगर ल्यूकोट्रिन आके जुड़ता इस रिसेप्टर पे तो यहाँ पर ड्रग रिसेप्टर का कॉम्प्लेक्स बनता है, रिसेप्टर का एक्टिवेशन होता है, रिसेप्टर में कंफर्मेशनल चेंज आते, तो यहाँ पर म्यूकस आता, स्वेलिंग होती, इन्फ्लामेशन होता, ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन होता। ये सब हमें चाहिए क्या? ये सब तो हमें बिल्कुल भी नहीं चाहिए, क्योंकि इसकी तो पहले से भरमार है अस्थमा में। तो हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए ब्रोंकोडायलेशन, म्यूकस कम, इन्फ्लामेशन कम, सूजन कम, स्वेलिंग वगैरह कम, यही तो हमें चाहिए ना। तो हमें क्या करना है, इस ल्यूकोट्रिन को रोकना है कि भैया आप मत आओ, आप मत आओ, और अगर आप आ भी रहे हैं तो आपको हम जुड़ने नहीं देंगे, क्योंकि हम दे देंगे ड्रग। ये जो ड्रग है उसका नाम है मोंटील्यूकास्ट। ये मोंटील्यूकास्ट क्या करेगी, इस रिसेप्टर को यहाँ पे ब्लॉक कर देगी, और जब ये रिसेप्टर ब्लॉक हो चुका है तो अब चाहे बेचारा ल्यूकोट्रिन आएगा तो भी नहीं जुड़ पाएगा, क्योंकि रिसेप्टर ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है, रिसेप्टर ऑलरेडी ब्लॉक्ड है, और अगर रिसेप्टर ऑलरेडी ब्लॉक्ड है तो रिसेप्टर का एक्टिवेशन नहीं होगा, तो यहाँ पर ना तो कॉन्स्ट्रिक्शन होगा, ना म्यूकस बढ़ेगा, ना इन्फ्लामेशन आएगा, मतलब कि इन्फ्लामेशन भी कम, म्यूकस भी कम, कॉन्स्ट्रिक्शन भी कम, सूजन भी कम, मतलब कि स्वेलिंग भी कम, तो रिलैक्सेशन ही रिलैक्सेशन और काम बढ़िया हो जाएगा। तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में कंपटीशन होता है, ल्यूकोट्रिन और मोंटील्यूकास्ट के बीच में। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर एक रिसेप्टर है, ये रिसेप्टर मैंने बना दिया, ये एक तरफ बनाया मोंटील्यूकास्ट, एक तरफ बनाया आपका ल्यूकोट्रिन।
जनरली ल्यूकोट्रिन जुड़ता था, इन्फ्लामेशन होती थी, हमने दे दिया मोंटेलुकास्ट, ये जाके जुड़ गया, रिसेप्टर ब्लॉक हो गया। इन दोनों के बीच में कंपटीशन होता है, मैं जुड़ूं मैं जुड़ूं मैं जुड़ूं, पर जिसकी कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है वो जाके जुड़ता है, तो ये दोनों कॉम्पिटिटिव होते हैं एक दूसरे के। उसके बाद बात करते हैं मास्ट सेल स्टेबलाइजर। तो मैंने आपको पहले ही बोल दिया कि मास्ट सेल को आपको स्टेबलाइज करना है कि वो हिस्टामिन के रिलीज को रोके, क्योंकि हिस्टामिन रिलीज होगा तो आगे जाके ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन होगा। यहाँ पर आपको दिखा रखा है आईजीई एंटीबॉडी, यहाँ पर आपको दिखा रखा है एंटीजन। तो जैसे ही एंटीजन आईजीई एंटीबॉडी से जुड़ेगा, मास्ट सेल का एक्टिवेशन होता है और ये मास्ट सेल जो है हिस्टामिन को रिलीज करती है। पर हमें इसको रोकना है, मास्ट सेल को स्टेबलाइज बनाना है, क्योंकि अगर हिस्टामिन रिलीज हो गया तो ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन होता है, वो पहले से ही हो रहा है और नहीं करना, उसको रोकना है। तो यहाँ पर आपको मास्ट सेल स्टेबलाइजर के एग्जाम्पल भी दे रखे हैं, जैसे कि सोडियम क्रोमोग्लाइकेट और कीटोटिफेन। ये क्या करते हैं, डीग्रेनुलेशन को प्रिवेंट करते हैं। जो मास्ट सेल से ग्रेनुलेशन हो रहा है, डीग्रेनुलेशन हो रहा है, रिलीज हो रहा है हिस्टामिन का, उसको प्रिवेंट करेंगे। कैसे काम करते हैं देखिए यहाँ पर, डस्ट, स्मोक और other stimuli trigger the degranulation of mast cell. जैसा कि आप जानते हैं कोई भी फॉरेन पार्टिकल, कोई भी एलर्जन, कोई भी बैक्टीरिया, कोई भी वायरस मास्ट सेल को स्टिमुलेट करता है और वहाँ से हिस्टामिन को रिलीज करवाता है। तो यहाँ पर हम जो मास्ट सेल स्टेबलाइजर देंगे वो ऐसा नहीं होने देगा। यहाँ पर लिखा है the inhibit the mediator of asthma like histamine, L T मतलब ल्यूकोट्रिन और इंटरल्यूकिन, इनको इनिबिट करेगा, इनके रिलीज को इनिबिट करेगा। मैंने आपको पहले भी बोला कि सिर्फ और सिर्फ ये रिलीज को इनिबिट करेंगे। देखो जैसे मान लीजिए यहाँ पर हिस्टामिन है, अब यहाँ पर हम हिस्टामिन के रिलीज को रोक देंगे, फिर भी अगर गलती से हिस्टामिन रिलीज हो गया तो हम इसके एक्शन को नहीं रोक सकते। और साथ ही साथ यहाँ पर कोई ब्रोंकोडाइलेशन नहीं हो रहा है, यहाँ पर सिर्फ हम क्या कर रहे हैं, इन्फ्लामेशन को कम कर रहे हैं। अब वो आगे जाके काम आ रहा है तो वो बात अलग है, पर यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हम एक बात ध्यान से सुन लो कि रिलीज को रोक रहे हैं। तो यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि ये जो ड्रग है सोडियम क्रोमोग्लाइकेट, यहाँ पर देखो मैंने मेंशन किया है, ये जो सोडियम क्रोमोग्लाइकेट है ये ब्रोंकोडायलेटर नहीं है, ना ही ये हिस्टामिन के एक्शन को रोकेगा, ये सिर्फ और सिर्फ रिलीज को रोकेगा, प्रिवेंट रिलीज, क्योंकि ये स्टेबलाइज कर रहा है मास्ट सेल को, तो ये सिर्फ और सिर्फ रिलीज को रोकेगा, ना तो ये ब्रोंकोडायलेटर है, ना ही ये हिस्टामिन के एक्शन को रोक सकता है। ठीक है, अब देखो ब्रोंकोस्पाज्म क्यों होता है, एलर्जन की वजह से हो सकता है, ठीक है, कोल्ड एयर की वजह से हो सकता है, एक्सरसाइज करने से क्या होता है, हो सकता है कई बार एक्सरसाइज करने से। अब आप बोलोगे सर कैसे, क्योंकि एक्सरसाइज करने से क्या होगा, हीट लॉस होगी बॉडी से, वाटर लॉस होगा, तो उससे चांसेस बनते हैं ब्रोंकोस्पाज्म के। तो ये जो आपके मास्ट सेल स्टेबलाइजर है, अगर आप इसे लॉन्ग टर्म तक देते हैं ना मास्ट सेल स्टेबलाइजर को, तो यहाँ पर क्या होगा, बहुत अच्छी चीज़ होगी। जो आपकी ब्रोंकियल हाइपर एक्टिविटी है ना, ब्रोंकियल हाइपर एक्टिविटी का मतलब है कि जैसे आपका जो ब्रोंकाई है वो थोड़े से स्टिमुलेशन से स्टिमुलेट हो जाता है और म्यूकस का सिक्रेशन और इन्फ्लामेशन करवा देता है। पर अगर आप मास्ट सेल स्टेबलाइजर को लंबे टाइम तक देंगे तो वो जो हाइपर सेंसिटिविटी है ना ब्रोंकियोल की, वो कम हो जाएगी।
थोड़ा बहुत एलर्जन आ रहा है उसको फर्क ही नहीं पड़ेगा कि मैं नहीं निकाल रहा म्यूकस, मैं नहीं कर रहा इन्फ्लामेशन, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्योंकि अब मैं हाइपर सेंसिटिव नहीं रहा, क्योंकि मैं लंबे टाइम से मास्ट सेल स्टेबलाइजर ले रहा हूँ। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर अस्थमा के ट्रीटमेंट में इसे आपको देना है तो एरोसोल की फॉर्मेट में आप दे सकते हैं। Only a small fraction is absorbed systematically, this is rapidly eliminated in unchanged manner by urine and bile. Bile की फॉर्म में यूरिन के साथ ये जो है अनचेंज फॉर्म में रिलीज हो जाता है ड्रग बॉडी से, रैपिडली एलिमिनेट होता है। साथ ही साथ ये जो आपका मास्ट सेल स्टेबलाइजर है, जो भी ड्रग मैंने आपको बताई, ये आपके एलर्जिक राइनिटिस और एलर्जिक कंजक्टिवाइटिस में भी काम आता है, ठीक है, क्योंकि एलर्जिक रिएक्शन में ही हिस्टामिन रिलीज हो रहा है, तो उन दोनों को रोकने के लिए आप सोडियम क्रोमोग्लाइकेट दे सकते हैं। आगे चलते हैं, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स की बात करते हैं। तो मैंने आपको बोला था कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स को आप दो तरह से दे सकते हैं, एक तो हो गया सिस्टमिक, एक हो गया आपका इनहेलेशन के थ्रू। तो दो तरह के एक्शन है इसके, एक सिस्टमिक है, एक इनहेलेशन के थ्रू आप दे सकते हैं। ये जो है सिम्टोमेटिक है, मतलब कि सिम्टम्स को कम करेंगे, जो भी आपके इन्फ्लामेशन के सिम्टम है, जो भी आपके अस्थमा के सिम्टम्स आ रहे हैं, जैसे कि आपको पेन हो रहा है, आपको कफिंग हो रही है, आपको वीजिंग हो रही है, आपको शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हो रही है, तो उसको ये सही कर देंगे, ठीक है। साथ ही साथ ये एक और अच्छा काम करेंगे, ये क्या करेंगे, रेस्पॉन्सिवनेस बढ़ाएंगे बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक की। हमारे जो एयरवेज है ना, जैसे हमारी ये एल्वियोलाई वगैरह है, हमारे जो भी एयरवेज के पाथवे हैं, लंग्स वगैरह जो भी है, जो भी एयरवेज के पाथवे हैं, उनका रेस्पॉन्सिवनेस बढ़ाएंगे। मतलब कि अगर बीटा टू ड्रग आ रही है ना, तो वो ड्रग जल्दी जल्दी एब्जॉर्ब हो जाएगी। तो अगर आप कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स लेंगे तो ये रेस्पॉन्सिवनेस बढ़ाएंगे बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक का आपके एयरवे में। तो एयरवे फटाफट क्या करेगा, एक्सेप्ट कर लेगा बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक को, और आपको पता है कि बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक कितनी अच्छी है। तो देखो सिस्टमिक में कैसे काम करेंगे और इनहेलेशन में कैसे काम करेंगे। अगर सिस्टमेटिक आप ले रहे हैं, सिस्टमिक ले रहे हैं, मतलब कि सर्कुलेशन में जा रहा है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, तो ये क्या करेगा, इन्फ्लामेटरी साइटोकाइन प्रोडक्शन को कम करेगा। अब आपको पता है कि साइटोकाइन रिलीज होगा तो इन्फ्लामेशन होगा, तो उसके प्रोडक्शन को कम करेगा। सबसे पहला काम ये हो गया। दूसरा, इनफिल्ट्रेशन रोकेगा। इनफिल्ट्रेशन का मतलब होता है एक तरह से ट्रांसफर होना, पेनिट्रेट होना। जैसे कि एसिनोफिल हो गया आपका, लिम्फेटिक सेल हो गए, तो ये जो है लंग्स में जा रहे हैं, एसिनोफिल जाके क्या करेगा, एलर्जिक रिएक्शन, इन्फ्लामेशन वगैरह करेगा, तो इसको रोकना है। तो एसिनोफिल को रोकेगा, साइटोकाइन के प्रोडक्शन को रोकेगा, साथ ही साथ हाइपर एक्टिविटी को रोकेगा। मैंने आपको बोला ना कि अगर आपका ब्रोंकाई हाइपर एक्टिव है तो वो छोटी छोटी बात पे म्यूकस रिलीज कर देगा, तो उसको हाइपर एक्टिविटी को रोको, एडेमा को रोको, सूजन को रोको। तो ये क्या करेगा, एडेमा को रोकेगा, हाइपर एक्टिविटी को रोकेगा, आपके एसिनोफिल को रोकेगा, आपके साइटोकाइन के प्रोडक्शन को रोकेगा। ये हो गया सिस्टमिक कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। अगर मैं बात करूं इनहेलेशन की, तो जब आप इनहेल करके ड्रग को लेंगे तो लोकल इफेक्ट तो उसका बहुत अच्छा आएगा। जैसे यहाँ पे मैं खड़ा हूँ, मैंने इनहेल करके ड्रग को लिया तो मेरे लंग्स में लोकल इफेक्ट तो बहुत अच्छा आएगा, पर लंग्स से जब वो ब्लड सर्कुलेशन में जाएगा, ब्लड कैपिलरी में जाएगा, तो वहाँ पर फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म हो जाएगा उसका, और वहाँ पर उसका कोई भी एक्शन नहीं आएगा, क्योंकि फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म लीवर करवाता है और लीवर जो है ज़्यादातर ड्रग को मेटाबोलाइज कर देता है, इनएक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। तो यहाँ पर फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म होने के कारण कोई भी एक्शन नहीं आएगा। पर इसका अगर बात करूँ टॉपिकल की, अगर बात करूँ लोकल की, तो इसका लोकल इफेक्ट बहुत ही अच्छा आएगा इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का। दूसरा पॉइंट यहाँ पर लिखा है, this drug should be first step in the treatment of all kind of asthma. ये आपका फर्स्ट स्टेप होना चाहिए ट्रीटमेंट का किसी भी तरह के अस्थमा में, पर एक्सेप्ट कि अगर अस्थमा अटैक आ जाता है, एक्यूट अस्थमा अटैक आता है, तो उस कंडीशन में इसका ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल नहीं रहता, उस कंडीशन में आपको सिस्टमिक वाले का ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहता है। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं COPD की। तो COPD क्या होता है? Chronic obstructive pulmonary disease. यहाँ पर क्या होता है? क्रोनिक ब्रोंकाइटिस हो जाता है। क्रोनिक मतलब ये एक सीवियर, ये एक प्रोग्रेसिव डिसऑर्डर है, प्रोग्रेसिव डिजीज़ है यहाँ पर लंग्स की। यहाँ पर क्या होता है, धीरे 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 म्यूकस का डिपोजिशन बढ़ता जाता है। ये एक लॉन्ग टर्म बीमारी है और अल्टीमेटली एल्वियोलाई तक खराब हो जाती है। एल्वियोलाई में भी फ्लूइड डिपोजिशन हो जाता है, एल्वियोलाई में भी इन्फ्लामेशन हो जाता है, और एल्वियोलाई में इन्फ्लामेशन फ्लूइड डिपोजिशन को हम कह रहे हैं एम्फाइसीमा। तो यहाँ पर एम्फाइसीमा हो जाता है, मतलब इन्फ्लामेशन इन एल्वियोलाई, जिसकी वजह से गैशियस एक्सचेंज में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। ठीक है, इसका लेक्चर भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो जाके आप देख सकते हैं COPD को भी अच्छे से डिटेल में। अब देखो ट्रीटमेंट का बात करें तो ये देखो ब्रोंकोडायलेटर, वही देखो बीटा टू सिम्पैथोमिमेटिक, वही देखो एंटीकोलिनर्जिक, वही देखो ग्लूकोकोर्टिकोइड्स। ठीक है, एक और है ऑक्सीजन इनहेलेशन, मतलब कि ऑक्सीजन मास्क लगाते हैं ना, सांस नहीं आती तो ऑक्सीजन मास्क लगाते हैं वेंटिलेटर वगैरह पे, तो वो वाली बात है। और देखो यहाँ पर आप यहाँ पर साफ साफ देख सकते हैं, ये नॉर्मल एल्वियोलाई है, बिल्कुल एकदम सही है। ये देखो इन्फेक्टेड पर्सन की जिसको एम्फाइसीमा होने वाला है, देखो एल्वियोलाई की हालत क्या हो जाती है, फ्लूइड डिपॉजिट हो जाता है। और कई बार ये जो आपका कंडीशन है COPD का, ये बैक्टीरिया वायरस की वजह से भी होता है। तो अगर बैक्टीरिया वायरस की वजह से हो रहा है तो एंटीबायोटिक, पूरे मेडिसिनल केमिस्ट्री में एंटीबायोटिक पड़ी है ना, एंटीबायोटिक क्या करती है, सेल वॉल को रोक देगी, बैक्टीरिया के सेल मेम्ब्रेन को रोक देगी, प्रोटीन को रोक देगी। और वायरस है तो एंटीवायरल एजेंट पड़े हैं ना, वायरस का रेप्लिकेशन रोकना आता है ना, अनकोटिंग रोकनी आती है ना, वायरस का जो जो स्टेप है रेप्लिकेशन का वो सारे स्टेप रोकने आते हैं आपको। एंटीवायरल आपने पढ़ा है, एंटीबैक्टीरियल, एंटीमाइक्रोबियल आपने पढ़ा है, कितने ही मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हो जाएंगे। और उससे पहले तो यहाँ पर आपको beta two sympathomimetic, anticholinergic, glucocorticoids के भी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन लिखने हैं। फिर आप एंटीबायोटिक्स का लिख सकते हैं, फिर आप एंटीवायरस का लिख सकते हैं, बहुत सारे हैं, बहुत सारे। उसके बाद अगर मैं बात करूं बैक्टीरिया की वजह से हो रहा है, वायरस की वजह से हो रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा, बैक्टीरिया वायरस जब अटैक करते हैं वहाँ पर इन्फ्लामेशन होता है, म्यूकस सिक्रेशन होता है, तरह तरह के जो इन्फ्लामेटरी सेल है वहाँ पर मीडिएटर रिलीज करते हैं, जिसकी वजह से ब्रोंकोस्पाज्म होने के चांसेस बन जाते हैं।
एग्जाम्पल की बात करूं कि कौन-कौन से वायरस होते हैं, तो राइनो वायरस हो गया, आपका कोरोना वायरस हो गया, इन्फ्लुएंजा हो गया, फिर आपका हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा हो गया, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया हो गया। तो ये कुछ बैक्टीरिया और कुछ वायरस यहाँ पर दे रखे हैं जो कि आपके COPD के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये भी क्या करते हैं, म्यूकस का सिक्रेशन कराते हैं, वहाँ पर इन्फ्लामेशन कराते हैं अगर ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को अफेक्ट कर देते हैं तो। साथ ही साथ ये बैक्टीरिया ग्रोथ क्यों हो रही है, वायरस की ग्रोथ क्यों हो रही है, पहली बात तो इम्यूनिटी कम है, दूसरी बात या फिर कोई घातक बीमारी है जिससे इम्यून सिस्टम बिल्कुल ही डाउन है, जैसे कि एड्स वगैरह। उसके बाद डिहाइड्रेशन का प्रॉब्लम है। डिहाइड्रेशन में क्या होता है, पानी की कमी, पानी की कमी मतलब इलेक्ट्रोलाइट की कमी, अल्टीमेटली बैक्टीरिया की ग्रोथ के चांसेस बढ़ जाते हैं उस कंडीशन में। और आप क्या कर सकते हैं ट्रीटमेंट के लिए, आप फिजियोथेरेपिस्ट से कंसल्ट कर सकते हैं, रेगुलर एक्सरसाइज कर सकते हैं, म्यूकोलाइटिक एजेंट्स ले सकते हैं, या फिर आप बोल लीजिए एंटीटसिव। एंटीटसिव क्या करता है, कफ को कम करता है, जो भी म्यूकस वगैरह उसको कम करेगा। और म्यूकोलाइटिक क्या करेगा, म्यूकोलाइटिक का मतलब होता है कि जो बड़े-बड़े म्यूकस बन चुका है ना वहाँ पर, वो उसको छोटे-छोटे म्यूकस के पार्टिकल में कन्वर्ट कर दे। तो म्यूकोलाइटिक एजेंट, एंटी कफ आप ले सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ आप रेस्पिरेटरी जो स्टिमुलेंट्स है, जो इरिटेंट्स है, उनसे अवॉइड करिए, जैसे स्मोकिंग, डस्ट, पॉल्यूशन, तो आपकी चांसेस कम होते हैं और जो रिकवरी के चांसेस है वो ज़्यादा होते हैं। ये देखिए आप, COPD क्यों हो रहा है, स्मोकिंग से हो रहा है, पॉल्यूशन से हो रहा है, जीन में चेंजेस की वजह से हो रहा है, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन की वजह से हो रहा है। जब आप COPD के लेक्चर को देखेंगे तब आपको आइडिया लग जाएगा। तो ये था आज का आपका पूरा टॉपिक COPD, उसकी ड्रग्स और आपके अस्थमा, उसको सही करने के लिए ड्रग्स, क्लासिफिकेशन, उन क्लासिफिकेशन ऑफ ड्रग्स का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, ठीक है, सारा सब कुछ मैंने आपको बता दिया। एक बात और, यहाँ पर मैंने आपको लिखा हुआ है आपके मिथाइल जेंथीन का एक्शन। जैसे अगर मिथाइल जेंथीन सी एन एस पे गया तो मिथाइल जेंथीन के एग्जांपल है कैफीन, थियोफाइलिन, तो वो क्या करते हैं, सी एन एस को स्टिमुलेट करते हैं। अगर वो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम पे गया तो क्या चेंजेस आएंगे, अगर वो स्मूथ मसल पे गया तो क्या चेंजेस आएंगे, किडनी पे गया तो क्या चेंजेस आएंगे, स्केलेटल मसल में क्या करेगा, स्टमक में क्या करेगा, और मास्ट सेल और इन्फ्लामेटरी सेल्स के साथ क्या करेगा, ये सभी चीज़ें देखनी होती है। अगर मान लीजिए किसी पर्सन को पहले से ही सी एन एस का प्रॉब्लम है, उसका सी एन एस पहले से ही हाइपर एक्टिव रहता है, तो उस कंडीशन में आप मिथाइल जेंथिन नहीं दे सकते, क्योंकि मिथाइल जेंथिन के कुछ ड्रग्स जो हैं वो भी सी एन एस को और एक्टिव कर देंगे तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, आदमी पागल हो सकता है, मेनिया हो सकता है, बाइपोलर डिसऑर्डर हो सकता है। तो ड्रग को प्रिस्क्राइब करने से पहले सारी हिस्ट्री जानना भी ज़रूरी होती है किसी भी कंडीशन में। ये था आपका anti asthmatic drug classification, anti asthma और drug used in the treatment of COPD. आज के लेक्चर में मैंने आपको डिटेल में बता दिया। अगर आपको ये नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप डाउनलोड कर सकते हैं depth of biology application. Depth of biology application आपको प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। साथ ही साथ अगर आप एप्पल यूज़र है तो आप डाउनलोड कीजिएगा ऐप स्टोर पे जाके माई इंस्टीट्यूट एप्लीकेशन। जैसे आप माई इंस्टीट्यूट एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पर आपको एक कोड रिक्वायर्ड होगा, ओ आर जी कोड। वहाँ पर आपको लिखना है एम यू एल एन ओ, फिर आप अपने मोबाइल नंबर से रजिस्टर कर सकते हैं। और प्ले स्टोर वाले सिंपली depth of biology एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अपने मोबाइल नंबर से रजिस्टर कर सकते हैं। बात करूँ टेलीग्राम और इंस्टाग्राम की, तो टेलीग्राम इंस्टाग्राम से जुड़ जाना। जो भी नया लेक्चर आता है उसकी लिंक टेलीग्राम पे आती है मीम, अपडेट्स, पोल, एमसीक्यू सब कुछ डेली इंस्टा पे हम अपडेट करते रहते हैं, तो इनसे जुड़ जाना, एप्लीकेशन से जुड़ जाना, क्योंकि फर्दर कोई भी बैच स्टार्ट होता है या फर्दर कोई भी अपडेट आती है या फर्दर हम एमसीक्यू की प्रैक्टिस कराते हैं, फ्री एमसीक्यू सीरीज़ लॉन्च करते हैं, तो आपको पता लग जाएगा कि कौन कितने पानी में है, एमसीक्यू आप किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। फर्दर एम फार्म के लिए भी मतलब बहुत सारी गाइडेंस और बहुत सारे नोटिफिकेशन, बहुत सारी अपडेट्स आपको मिलती रहती है, तो ज़रूर डाउनलोड कीजिए, ज्वाइन करके रखिए। सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और वो लेक्चर की भी जो मैं आपको देखने की कह रहा था, वैसे तो उसकी ज़रूरत नहीं, पर फिर भी आप देख सकते हैं, आपको और अच्छा पता लग जाएगा अस्थमा और COPD. Subscribe and share for more, ताकि ऐसी वीडियो मैं आपके लिए और लेकर आता रहूं। Have a nice day, have a good day. जय श्री राम। Thank you.